आज तक रेटियो, सुनता है सारा जहां ज्यान ठ्यान 15 अगस्त 1947 को भारत जब आधिकारिक तोर पर आजाद हुआ तब भारत एक और हिस्से में बढ़ चुका था और वो हिस्सा था पाकिस्तान का पाकिस्तान को देखने के आपके कई नजरीय हो सकते हैं एक देश जिसने धर्म के आधार पर खुद को अलग किया समविधानिक सरकार बनाने को लेकर लगातार जूचती रही आतंकवाद को पनाह देने का आरोप एक लंबे समय से लगता रहा है लेकिन पाकिस्तान से जुड़ी एक और दिल्चस्प बात है और वो बात है समविधान की पाकिस्तान में खुद को भारत से एक रोज पहले आजाद किया था यानि की 14 अगस्त 1947 को मगर फिर भी उसको अपना समविधान बनाने में 26 साल लग गए लेकिन ऐसा हुआ क्यों इसकी पीछे वजह क्या रही और पाकिस्तान की समविधान की कुछ दिल्चस्प नियम क्या है इनी सब सवालों के आज जवाब को तलाशेंगे नमस्कार मेरा नाम सूरज कुमार है और आप ग्यान ध्यान सुर रही है भारत और पाकिस्तान दोनों के पास एक ही तरह की राजनितिक विरासत थी दोनों ने ब्रिटेन की पालियामेंटरी डेमोकरेटिक सिस्टम को अपनाया था पाकिस्तान की संस्थापक महम्मद अली जिन्ना ने भी नहरू की तरह ही अपने सभी नागरिकों के लिए धार्मिक सुतंतरता का सपना देखा था मगर पाकिस्तान की बनते ही ये देश अपने कॉंट्राडिक्शन्स में फस्ता चला गया एक और भारत 1950 में लिखित समविधान अपना कर एक रिपबलिक बन गया दूसरी ओर पाकिस्तान को अपना समविधान बनाने में 26 साल लगे और वो भी पूरी तरह कामयाब नहीं हो सका 1947 में पाकिस्तान बनने के 9 साल बाद वहां पहला समविधान 23 मार्च 1956 को लागू किया गया था इसी दिन ही आधिकारिक तोर पर भी पाकिस्तान को एक इसलामी रिपब्लिक भी खोशित कर दिया गया था। लेकिन दूसरी ओर पाकिस्तान के समविधान में फिर बदल होता रहा। 1956 के बाद 1962 में फिर 1979 में बदलाव हुआ। वहाँ 1970 के समविधानिक संकट के बाद नई सरकार के लिए सबसे महत्यपूर्ण काम में से एक नए समविधान का मौसौदा तयार करना था। 1971 में पूर्वी पाकिस्तान के विभाचन के बाद 1972 को 1970 के चुनाफ के आधार पर ही लेजिसलेचर बनाया गया था। फिर 10 अप्रेल 1973 को समीती ने समविधान के बारे में अपनी एक रिपोर्ट पेश की जिसके बाद 14 अगस्त 1973 को पाकिस्तान में नया समविधान लागू कर दिया गया। खास बात ये है कि इसका फॉर्मेट जुल्फिकार अली भुटो की सरकार और विपक्ष दोनों ने मिल कर तयार किया था। अब जिस समविधानिक संकट की मैं उपर बात कर रहा था वो दर असल था क्या। क्यों पाकिस्तान को समविधान बनाने में 26 साल लग गए रोहिट से सुनिये। कि मामुली राजनेती खल चल होने पर भी पाकिस्तान पर तख्ता पलट का खत्रा मढ़राने लगता है। इसका सीरा मतलब यह है कि पाकिस्तान ऐसा देश है जो धार्मिक कट्टरता में सिर से पाउं तक डूबा हुआ है। सरकार चाहे किसी की भी हो वह धार्मिक कट्टरवादी समूहों को नाराज करके कोई काम नहीं कर सकती। भारत की सेना हमेशा चुनी हुई लोकतांत्रिक सरकार के हवाले रही है लेकिन पाकिस्तान में सरकारे सेना के हवाले हैं या ये कहें कि सेना का कंट्रोल सरकारों पर हमेशा रहता है कोल्ड वार के दोर में पाकिस्तान ने अमेरिका के साथ जाने का रास्ता चुना उसी समय से पाकिस्तानी संप्रभूता सवालों के घेरे में रही लेकिन खास बात महां की मिलिटरी पावर ही रही जिस कारण लोगतांत्रिक सरकार नहीं चल पाई और सम्विधान बनाने में लगातार दिक्कतें आती रही। जिसका परपस सुप्रीम कोट के जजों की अपॉइंटमेंट और ट्रांसफर का निर्ने लेना था। बराबर रेप्रेजेंटेशन होता है। वहां के जो उमिदवार खड़े होते हैं उनका एक अलग पैरामेटर भी सेट किया जाता है। पाकिस्तान के चुनावों के लिए मुसलिम उमिदवारों को अच्छे चरित्र, बुद्धेवान, धारमिक, इमानदार और गैर लावकारी होना चाहिए। साथ ही उन्हें इसलाम का परियाप्त ग्यान भी होना चाहिए। जबकि भारत में उमिदवारों का चुनाव कानूनी तोर पर होता है ना की धारमिक तोर पर। आरक्षन की बात करें तो पागिस्तान की नैशनल असेंबली की कुल 342 सीटों में से 272 सीटें चुनावों से भरे जाते हैं और 8 सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित होती हैं। तो ये थी पाकिस्तान के समविधान और उससे जुड़े कुछ दिल्चस्प नियम। हमें उमीद है कि आपको आज का ग्यान ध्यान पसंद आया होगा। आपको ये एपिसोड कैसा लगा हमें जरूर बताएं। कोई और विशह हो जिस पर आप ग्यान ध्यान सुनना चाहते हो तो हमें मेल कर सकते हैं रेडियो अट देरेट आज तक डॉट कॉम हमारा पता है सुझाव और शिकायत के लिए भी इसी पते का आप इस्तमाल करिएगा। मेरा नाम सुरज कुमार है अब इजासत दीजिए सुनते रहिए आज तक रेडियो